आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पालो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
एक बात समझ लीजिए कि अधिकांश जीवन एक परख है। <laughs> बहुत सी बातें हम पर बीतती हैं और हम समझते नहीं कि हम परखे जा रहे हैं। <laughs> और हम यदि उत्तीर्ण न हो तो दोबारा सामना करना पड़ेगा। सब लोग कहिए परख, कहिए परीक्षा। अब देखिए, प्रभु परख भेजता है और इससे हमारे विश्वास की परीक्षा लेता है। इससे विश्वास में बढ़ने में प्रभु हमारी मदद करता है, क्योंकि विश्वास में बढ़ने का एकमात्र उपाय है कि आप ऐसी स्थिति में डाले जाएँ जहाँ आपको विश्वास का प्रयोग करना पड़ेगा। बात समझ में आई? केवल प्रार्थना करने से ही अधिक विश्वास नहीं मिलेगा। विश्वास छोटा होता है और विशाल होता है, मगर जब आपको प्रयोग करना पड़े तो विश्वास बढ़ता है। सो प्रभु परख भेजता है, इससे वो परीक्षा लेता है। आज आप धर्म पुस्तकें देखेंगे जो साफ बताती है कि परमेश्वर मूल्यांकन के लिए हमें परख लेता है। पदोन्नति के लिए परीक्षा देनी पड़ती है। पदोन्नति के लिए प्रार्थना करके परीक्षा में उत्तीर्ण ना हो तो कोई भला नहीं होगा। मैं चाहती हूं कि आज आप यहां से एक सबक ले लें कि जिन चीजों से आप जीवन में जूझ रहे हैं उनसे जूझने की बजाय उन्हें गले लगाएं, उनमें से होकर गुजरें और परली ओर पहुंच जाएं। क्योंकि यदि आप लड़ते ही रहें तो आपको सिवाय थकावट के और कुछ हाथ नहीं लगने वाला है। <laughs> मेरे ख्याल से बहुत से लोग परख, परीक्षण और परीक्षाओं के इस क्षेत्र को बिल्कुल ही समझ नहीं पाते हैं। मगर शैतान एक परख को लेकर उसका इस्तेमाल करेगा आपको पाप में घसीटने के लिए। मैं हर एक शिक्षण में इस बात को दोहराने वाली हूं क्योंकि मैं चाहती हूं कि आप परख की प्रकृति को समझ लें।
यदि प्रभु आपके जीवन में परख भेज दे तो आपके विश्वास को परख रहा है। वो आपको समय पर निकाल भी लेगा क्योंकि ये उसका वादा है। <laughs> सह न सकने वाला बोझ वो हम पर कभी नहीं डालता और छुटकारे का मार्ग भी बताता है। किंतु शैतान तुरंत बीच में कूद पड़ता है और हमारी यातनाओं का फायदा उठाकर हमें ललचाता है पीछे हटने के लिए, प्रभु की निंदा के लिए और लोगों से दुर्व्यवहार के लिए या किसी और पाप में हिस्सा लेने के लिए। प्रभु का धन्यवाद, हम हर परिस्थिति में जयवंत हो सकते हैं और परखों और परीक्षणों पर विजयी हो सकते हैं। हम तीन धर्म पुस्तकों को देखेंगे, वे आधार रूपी पुस्तकें सब उत्तेजना से भरी जयवंत होने के बारे में। रोमियो आठ सैंतीस, परंतु इन सब बातों में हम उसके द्वारा जिसने हमसे प्रेम किया है जयवंत से भी बढ़कर हैं। आपको इन संदर्भों को लिख लेना चाहिए और जैसे ही परख सामने आए इन तीन धर्म पुस्तकों को निकाल लीजिए और ऊंची आवाज में इन्हें पढ़िए। जब भी आपको लगे कि कष्ट बेहद है, इन्हें निकाल कर पढ़िए। मैं जयवंत से भी बढ़कर हूं मसीह द्वारा जो मुझसे प्रेम करते हैं। दूसरा है पहला कुरिन्थियों पंद्रह सत्तावन, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु Yesumasi के द्वारा हमें जयवंत करता है। परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमें जय देता है, हमें विजेता बनाता है। अंतिम है दूसरा कुरिन्थियों दो चौदह, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो मसीह में सदा हमको जय के उत्सव में लिए फिरता है और अपने ज्ञान का सुगंध हमारे द्वारा हर जगह फैलाता है। इसे आपको अच्छी तरह समझना पड़ेगा। पहली बात है कि प्रभु चाहता है कि आपको किसी और का गवाह बनाए, किंतु लोग आप पर ध्यान नहीं देते यदि चीजें आप पर बीती ना हो, क्योंकि पहली बात शत्रु उनसे कहता है, तुम कैसे जानते हो, आखिर तुम कैसे जानते हो मुझ पर क्या बीत रही है। इसलिए बाइबल कहती है, जरा हम लोग पीछे जाएं दोबारा। बाइबल कहती है दूसरे कुरिन्थियों दो चौदह में कि हमें जयवंत करने के बाद हमारे द्वारा वो परमेश्वर के ज्ञान की सुगंध हर जगह फैलाता है। लोगों की मेरी बातें सुनने का एक कारण यह कि उन्हें पूरा विश्वास है कि मैं अपना विषय जानती हूँ, क्योंकि मैं उन्हें बता सकती हूँ कि मुझ पर क्या-क्या बीती है। उसका अर्थ ये नहीं कि आपको संसार की कठिन से कठिन परिस्थिति से गुजरना पड़ेगा ताकि उस क्षेत्र में आप किसी की मदद कर सकें, मगर हमें उनकी ज़रूरत नहीं जो केवल हवा उगलते हैं और बिल्कुल नहीं जानते कि क्या बोल रहे हैं।
आमीन। ठीक है, ये बात ऐसी है कि जब कोई स्त्री बच्चे को जन्म दे रही है और डॉक्टर खड़ा होकर बोल रहा है धकेलो और जोर से, लेकिन उसे कोई धारणा ही नहीं, ना कोई संकेत। <laughs> आप सोचिए धकेलो, जी करता है कि एक तमाचा चढ़ दो, <laughs> क्योंकि आपको लगता है कि हर चीज आप ही बाहर चली आ रही है। <laughs> उम्र और परिपक्वता में बड़ा अंतर है। हर कोई जो बूढ़ा होता है परिपक्व नहीं होता। आज यहां पर एक 20 साल का लड़का हो सकता है जो आत्मिक रूप से 60 साल के बुजुर्ग से अधिक परिपक्व है। स्वाभाविक रूप से हम बूढ़े हो जाते हैं, किंतु प्रभु की व्यवस्था में वो चाहता है कि हम बड़े हों। आज के मेरे संदेश का शीर्षक ये बढ़ने का समय है। किसी विशेष व्यक्ति की ओर मेरा इशारा नहीं है इस भवन में या टीवी दर्शकों में, परंतु मैं जानती हूँ कि मैं जानती हूँ कि आप में से कुछ उसी मूर्ख पर्वत के चारों ओर चक्कर काटते ही रहते हैं, उन्हीं पुरानी चीजों के पीछे, उन्हीं चीजों को करते हुए, बार-बार और बार-बार करते हुए, और कोई तरीका नहीं, मेरी बात सुनिए, कोई तरीका नहीं उसके अंत करने का सिवाय उसमें से गुजरने के और परमेश्वर की रीति से करना सीखने के। सो मैं आपसे वही कह रही हूँ जो पौलुस ने अपने लोगों से कहा था, मेरी विनती है तुमसे मसीह के नाम में। <laughs> मसीह को अपने भीतर संपूर्ण रूप से ढालकर उसे साकार करो। प्रभु की रीति से करो, क्योंकि कोई और रीति है ही नहीं। पहला कुरिन्थियों 13:11, जब मैं बालक था तो बालकों की नाई बोलता था, बालकों का सा मन था, बालकों की सी समझ थी, परंतु अब मैं सियाना हो गया हूं तो बालकों की सी बातों को मैंने सदा के लिए छोड़ दिया। सब लोग कहिए बालकों की सी बातों का अब समय नहीं रहा। <laughs> देखिए, <laughs> जब बच्चों की नहीं चलती तो वे कू कू करने लगते हैं। और उन्हें जब भी कोई असुविधा या कष्ट हो तो शिकायत करने लगते हैं। सो एक चीज हमें ये सीखनी है कि हम स्थिर रहें, ठोस रहें और सुखी रहें, वातावरण अनुकूल ना हो तो भी।
पाबंदियाँ पूरी करते रहें, हवा का रुख प्रतिकूल ना हो तो भी। ऐसा नहीं हो सकता है कि हमारी बात चली तो हम एक व्यक्ति हैं और हमारी न चली तो अचानक दूसरे व्यक्ति बन जाएँ। हम वो व्यक्ति नहीं जो स्थिर है जब सब कुछ ठीक चल रहा है और जब अचानक परख आ जाए तो दूसरा व्यक्ति बन जाए। ये संसार को किसी बात की गवाही नहीं देता। एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो हमें समझनी चाहिए, बात ध्यान से सुनिए विश्वासियों, महत्वपूर्ण बात जो हम सीखते हैं वो है परमेश्वर ने हमें यहाँ रख छोड़ा है संसार को गवाही देने के लिए। हमें नमक और रोशनी बनना चाहिए। हमें जीवित धर्म पत्र बनना चाहिए जिन्हें मनुष्य पढ़े, परमेश्वर की चिट्ठियों की तरह। आपको मसीही का ये जीवन मिल सकता है और उस जीवन का एक अंश ये है कि एक मसीही के जीवन पर जब संकट के बादल घिरे हों तब भी वे सुखी हो सकते हैं, शांति में हो सकते हैं और जयवंत होकर परली तरफ पहुँच सकते हैं। एक बार नहीं, सौ बार, सौ सौ बार। आमीन। और देखिए, जयवंत होने का यह अर्थ नहीं कि समस्या से आपका पिंड छूट गया। अर्थ यह है कि जीवन फिर भी उत्तम है। महत्वपूर्ण बात यह नहीं कि आपको समस्या है कि नहीं, वो है क्या समस्या आप पर हावी है। इफिसियों चार पंद्रह, हमारे जीवन प्रेम से सच्चाई प्रकट करें सब चीजों में, बोलने में, निपटने में, जीने में, प्रेम में सन कर हम बढ़ते जाएँ। बगल वाले व्यक्ति से कहिए मुस्कुराइए ताकि वे बिगड़े नहीं है, और कहिए बढ़िए। देखिए, उन्होंने ये तो नहीं कहा आप खुद बढ़िए, तो तय है कि उन्हें बढ़ने की जरूरत है। बाइबल यूहन्ना आठ में एक दिलचस्प बात कहती कि सत्य हमें स्वतंत्र करता है, वही यहाँ कहा गया है। हमारे जीवन सत्य प्रकट करें, हम सत्य बोलें, सत्य से निपटें और सत्य में जिएँ। फिर वो कहता है हम बढ़ते जाएँ। तो क्या आप जानते हैं, जब तक हम असली समस्या को मजाक की बात समझते रहेंगे तो हम जीवन में बढ़ नहीं सकते। औरों को दोष देना, हर चीज के लिए बहाने बनाते रहना, शैतान को हर चीज के लिए जिम्मेदार ठहराना, सब कुछ हमें छोड़ना पड़ेगा और अपने बर्ताव के लिए जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अपने दूषित अतीत के लिए दोष ना थोपते रहें। आमीन। मैं वहाँ हुआ आई करके देख लिया। हालेलुया। सो हमें बढ़ना चाहिए। लगातार समस्याएँ अक्सर आत्मिक असिद्धता का परिणाम है।
मैंने सोचा भी नहीं जब मैंने ये बात कही कि बहुत से लोग पसंद करेंगे। मैंने तकरीबन नहीं कहा क्योंकि मैं जानती थी कि कुछ लोगों को कष्ट होगा, मगर मुझे प्रतीति है, प्रतीति है कि जब कभी ना खत्म होने वाली समस्याएँ आती रहें, <laughs> अब हमें चढ़ाई का सामना करना है, चढ़ाई के समय है। किंतु देखिए, शीघ्र या देर से आपको कहना बंद करना पड़ेगा कि शैतान मुझ पर चढ़ाई कर रहा है, क्योंकि शैतान हर एक पर चढ़ाई कर रहा है। आपको अधिक चिंता होनी चाहिए यदि वो आपको अछूता छोड़ दे, क्योंकि यदि शैतान आप पर चढ़ाई नहीं कर रहा है तो शायद आप उसे शायद कष्ट नहीं दे रहे हैं। ये चिंता की बात है। हम स्वर्गीय स्थानों में बैठे हैं प्रधानों और अधिकारियों के ऊपर, और यद्यपि चढ़ाई के मौसम है, हम लूका अध्याय चार में देखते हैं कि यीशु जब चालीस दिन तक उसने कुछ खाए नहीं तो शैतान उस पर लगातार चढ़ाई करता रहा उन चालीस दिनों में। और ये कहता है जब शैतान सब परीक्षा कर चुका और सारे कार्यक्रम पूरे हुए तो वो चला गया एक और अवसर की प्रतीक्षा में। तो हाँ, चढ़ाई के मौसम है, किंतु हम वचन के बारे में जितना सीखेंगे उतना ही हम उन मौसमों को संभालना भी सीखेंगे। मैं आपको ये बताने आई हूँ कि मुझे प्रतीति है वचन द्वारा और अनुभव द्वारा कि यद्यपि शैतान हम पर चढ़ाई कर रहा है, हमको सदा परेशान होने की जरूरत नहीं है। यदि विश्वासी केवल बढ़ते जाएँ तो उनकी जय होगी, पराजय नहीं। किस प्रकार की समस्याएँ आत्मिक असिद्धता से आती है, कुछों के बारे में बातें करते हैं। इन तालिका का अंत नहीं होगा, किंतु हम कुछों के बारे में बातें करेंगे। सबसे पहले आत्मिक असिद्धता से रिश्तों की समस्याएँ आती हैं। जो आत्मिक रूप से आत्मिक है दूसरों के साथ निभा नहीं सकते हैं। सर्वप्रथम स्वार्थीपन आत्मिक असिद्धता का एक चिन्ह है। स्वार्थी लोगों के रिश्ते बहुत अच्छे नहीं होते, क्योंकि शीघ्र या देर से हर कोई बहुत ही ऊब जाता है उनके तूतू से <laughs> और महमे से। आमीन। देखिए, असुरक्षा भी, और कभी-कभी लोग बिगड़ जाते हैं इस बात पर क्योंकि वे कहते हैं आप नहीं जानती मेरी वेदना को, मैं जानती हूँ, असुरक्षा की समस्याओं से मैं गुजर चुकी हूँ, कुछ बातों में मैं बहुत साहसी हूँ और बातों में मुझे असुरक्षा से निपटना पड़ा है। वे भी जो सदा कहते हैं तुमने मुझ पे चोट की, तुमने ठेस लगाई, तुमने मुझे दुखी किया, तुमने मुझे ठेस पहुंचाई है, मैं तो असुरक्षित हूँ। देखिए, सब पर कड़ी नजर रखते हुए आप रिश्ते में जुड़े नहीं रह सकते। ये बिल्कुल ठीक नहीं है।
आप लोग मेरी ओर देखकर मुस्कुरा नहीं रहे। एक बात जानते हैं, ईमानदारी की बात है, मैं यहाँ आकर कुछ बात कहकर आपकी पीठ थपथपाकर आपको आशीष आशीष आप बहुत अच्छे कहकर घर जा सकती हूँ, किंतु ये तो आपको नहीं चाहिए। आप जीवन बदल देने वाली बात सुनना चाहते हैं ना? और मैं आपको बता रही हूँ, जब तक मैं उस स्थिति में थी जहाँ डेव जब भी फुटबॉल देखते मुझे ठेस लगती, जब भी वे गोल्फ खेलते मैं क्षुब्ध हो जाती, और जब मुझे जन्मदिन पर उपहार नहीं देते मैं बिगड़ जाती। <laughs> कभी-कभी हमें सब कुछ निगल कर आगे बढ़ना पड़ता है। आमीन। कभी-कभी हमें कहना पड़ता है मेरे पास इतना ही है और मैं खुद कोई परी नहीं हूं और कोई भी कोई भी निष्पन्न नहीं, आपकी किसी ऐसी के साथ शादी नहीं होने वाली जो आपकी हर झक इशारे पे पूरी करेंगे। डेव तेजस्वी व्यक्ति हैं, कोई बड़े उपहार खरीदने वाले नहीं, वे भाग भाग कर मेरे लिए भेंट नहीं खरीद लाते। मेरे ख्याल से सैंतीस सालों में मुझे फूल मिले हैं दो बार। वो ऐसे ही हैं और मैं बकती रहती हूँ, तंग करती हूँ, इशारे दिए मैंने उनको, सब कुछ करके देख लिया, फिर भी वे लाते नहीं। तो जानती क्या, कुछ साल पहले मैंने सोचा प्रभु की स्तुति हो, अब मैं उस बात पर नहीं बिगड़ती क्योंकि इससे किसी को मदद नहीं मिलती। क्या आज यहाँ पर कुछ लोग बढ़ सकते हैं? परंतु देखिए, ढेर सारी तेजस्वी चीजें वे अवश्य करते हैं। शायद आपके पति आपके लिए उपहार लाते होंगे, मगर वे कुछ और नहीं करते, जबकि मेरे पति वे कुछ और करते हैं मगर उपहार नहीं लाते। लाख बात की एक बात यह है कि हमें ऐसा कोई कभी नहीं मिलेगा जो हर समय हमारी हर इच्छा हमारी इच्छा अनुसार पूरी करेगा। इसलिए हमें सकारात्मक होना चाहिए, जो कि आत्मिक सिद्धता का परिचय है, और हमें देखना चाहिए कि हमारे पास क्या है और जो नहीं है उसकी दैनिक तालिका बनाना बंद करना चाहिए। आमीन। डेव मेरे पचपनवें जन्मदिन पर पचपन गुलाब लाए और कहा, इन्हें बहुत दिनों तक रहना चाहिए। उनका स्वभाव है कि यदि वे करने पर उतरे तो तुरंत बहुत कुछ करते हैं। <laughs> अच्छा, आप में से कितने सहमत हैं कि आत्मिक असिद्धता से बहुत से रिश्तों वाली समस्याएँ आती हैं? ठीक है, इससे आर्थिक समस्याएँ आती हैं क्योंकि लोग भावनाओं पर जीते हैं, न कि बुद्धिमानी पर। किसी को भी हर चीज जो उन्हें चाहिए सदा चाहते ही नहीं मिल सकती। संतृप्ति को विलंबित करना सबको सीखना चाहिए। ये भी सीखना चाहिए कि प्रतीक्षा कैसे करें और बचत कैसे करें। <laughs> काश कि मैं कार के लिए नगद चुका सकती। खैर <laughs> जो भी, देखिए, असंतोष आत्मिक असिद्धता का चिन्ह है। सिर्फ असंतोष। ये नौकरी पसंद नहीं, ये चर्च पसंद नहीं, ये पति पसंद नहीं, ये पत्नी पसंद नहीं, <laughs> ये पड़ोस पसंद नहीं, ये घर पसंद नहीं, अपना पड़ोसी पसंद नहीं। यानी कम ऑन, लगता है सदा ही कुछ न कुछ है, सदा कुछ न कुछ। असंतोष, असंतोष, असंतोष। एक बात जानते हैं, ये बात नहीं कि हम अपनी चीजों से असंतुष्ट हैं, हम अपने आप से असंतुष्ट हैं। आइए प्रभु की स्तुति करें। ये जरा कठिन है, सच कहा जाए तो हम ऐसी कोई समस्या ढूंढ निकालें जो किसी न किसी तरह से आत्मिक असिद्धता से संबंधित ना हो। मेरी बात मान लीजिए, जितने हम आत्मिक सिद्धता प्राप्त करते हैं उतने हम सुखी होते हैं, उतने शांतिपूर्ण होते हैं, संतुष्ट होते हैं, उतने ही हम सबसे निभाते हुए आनंद के साथ जीवन के प्रवाह में बह जाते हैं। आमीन। याकूब अध्याय एक, याकूब एक पद एक से चार, ये सिद्धता का चित्र है। हम याकूब अध्याय एक पद दो से शुरू करेंगे। जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पढ़ो, और अब पद तीन देखिए, तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, ये जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। ये तो मैं जीवन में हर समय कहती हूं, इससे पहले कि वे उसे बाहर निकाल लाएँ, वे और कुछ ही चीजें बाहर ले आए, जैसा कि हुआ भी करता है। सार मर्म ये है, आपको स्वयं पता लग जाएगा जैसे हम आगे पढ़ेंगे कि परख हमारे भीतर को बाहर लाती है, और इसलिए उनके मूल्यवान होने का यही मुख्य कारण है। वे हमारे सच्चे स्वभाव पर से पर्दा हटा देती है। आमीन। वे हमारी दुर्बलताएँ बताती है, और ये सुसमाचार है, क्योंकि तब हम परमेश्वर के पास जा सकते हैं और वास्तव का मामला कर मदद पा सकते हैं। मगर जब तक हम धोखे में रहेंगे, हर चीज का किसी और पे दोष थोपते रहेंगे, हमें किसी तरह की मदद नहीं मिल सकती, क्योंकि उसे हम सदा उस जगह फेंकते हैं जो उसकी नहीं है। जो व्यक्ति परख में आनंद के साथ रह सकता है, परिणाम को देखते हुए, वो परिपक्व व्यक्ति है। हमारे जीवन में समय-समय पर परखें आती रहेंगी, मगर सिद्ध मसीह जीवन की परखों और परीक्षाओं में से गुजरेगा और शांत रहेगा। ये बढ़ने का समय है और अपनी क्रियाओं की जिम्मेदारी लेने का भी। ये जानते हुए कि जितनी जल्दी हम उत्तीर्ण होंगे उतनी जल्दी हम जय का आनंद लेंगे और परमेश्वर की आशीष पाकर धन्य होंगे।
आप जितना जानते हैं उससे भी अधिक आप हमारे लिए Joyce Meyer Ministries एशिया में महत्वपूर्ण है। हम आपकी सराहना करते हैं। आप सौभाग्यों का धन्यवाद देते हैं कि इस संसार भर की सेवकाई को आप सफल कर रहे हैं। एक साथ हम भूखों को भोजन, गरीबों को कपड़े दे रहे हैं और पूरे संसार में सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं। हमसे आज ही संपर्क करें या लॉग करें J M M India dot O R G. अपने प्रार्थना निवेदन भेजें, हमारे स्रोत के विषय जानें, Joyce की सभाओं के विषय जानें और जैसे हम पूरे संसार में मसीह के प्रेम को बांटते हैं तो आप हमारे साथ सहभागी हो जाएं।